होलो बच्चो मैं सभी का सौगत करता हूँ फिजीज गयान मुकेश ने एक चैनल पे आज हम लोग बात करने वाले बच्चो सेमी कंड़क्टर आपको पता होना चाहिए सेमी कंड़क्टर में मिनिममम तीन कोश्चंस मिनिममम नहीं मैग्जिममम बोलना पड़ेगा मैग्जिममम तीन कोश्चंस एटी में आने वाल है 100% बच्चो मिनिममम दो तो आएंगे आएंगे और यह सवाल कोन से बेसिस पर होंगे यह बहुत इंपोर्टन से करेक्ट है बच्चो मैंने बहुत जादा श्टड़ी करते हुए अनालिसिस किया है और एक्स्परियंस इसलिए बच्चो जादा से जादा शेयर करना है जो बच्चे ने है सब्क्राइब करना है और लाइक भी करना है बच्चो ताकि मुझे इनर्ज मिले और ऐसे वीडियो बनाते रहूं सबसे पहले मैंने इस चाप्टर के फार्मूले दिख्के रखे जैसे की इमीटर करंट यह base more collector से बने वाला है आलफा DC होता है IC by IE, IC by IB इसमें सिम्पल है बच्चो तीन करंट मेरे पास कौन-कौन से आपको पता है IE करंट एक IC है और येका हमारे पास IB, ऐसे समझो, तीन करंट है तो मैंने बोला, आलफा is equal to IC, बिटा is equal to B IC, अब दिविजन करना है, एक करंट खतम बीटा बी बी लग रहे ना तो बी लिग दो बचा कौन सा है एक यहां पर लिग दो खतम किस्सा बच्चों जिनको नहीं मतलब confusion होता है उनके लिए यह ठीक है यहां पर बच्चों इनका relation बना दिया input-output characteristics में बच्चो output resistance, voltage gain, voltage feedback यह आपको आना चाहिए ठीक है अब रही बात यह questions 100% बच्चों इस calculation basis पर एक सवाल उठाने के chance से इस chapter में इन formula के basis पर question की तैर यह one questions है ना IMP होगा इस formula पर तयारी करो एक questions मिल गा है दुसरा question कहां से उठा सकते सबसे बच्चों इस chapter में famous है वो है logic gate, combination of logic gate कुछ भी देंगे यार, logic gate में ऐसे देंगे, ठीक है, ऐसे देंगे, यह होगा यह, बाद में एक input आएगा बाद में यहाँ पर एक gate लगाएंगे, आपको पता होना चाहिए यह A, B, यह C है तो यह इसका होता, A, B, बार, क्योंकि dot है बच्चों, यह C है, इसका dot काम होता है बच्चों, C dot A plus B का बार का total बार, ठीक है? एक B Morgan तेरम अपने books में नहीं है, लेकिन पढ़ना बहुत जरू है, break the line, change the sign, मतलब बच्चों, A plus B रहा, तो A dot, A bar dot B बार लिख सकते हैं, बस समझते हैं, break line करो, change sign करो, यहाँ पर बच्चों, A dot B, तो यहाँ पर, यहाँ पर A bar plus B bar, देखो, sign change गया बच्चों, यह दो ही एक तो plus का, एक तो dot का, अगर यह वीडियो देखना है बच्चों, तो मैंने CET के जो crash course है, अपना 2020 का, उसमें जाके देखो, उसमें बहुत detail में, इसका एक फायदा हो सकता है, NEET वाले बच्चे भी तैयरी कर सकते, CET वाले भी कर सकते, JEE वाले, इतने खतरनाक approach, इतने ख बच्चों, लोजिगेट का, कॉम्बिनेशन लोजिगेट, फिर इसके, डी मॉर्गन सेरम, यह सभी पता होना चाहिए, अगर यहाँ पे, छोटाए गेट लगाए, कौन सा मनला में, नोट गेट बच्चों, तो यह A bar होता, यह B bar होता, तो यह A bar, B bar, break the line, change the sign, क्या होता है A dot B का काम करेता तासका, देखो ना, break the line, change the sign, double bar, bar bar cancel होके A dot B, तो यह ऐसी चीज़े करना आना बहुत जुर्य, इसका लावा एक ठेरोडिकली सवाल होगा आपके लिए, वो सवाल, logic based पे होगा, यह पुछेंगे आपको, कि PN junction diode क्या है, barrier potential, जैसे कि silicon रा तो 0.7, germine रा त sorry, logic gate pin ही है, diode, photo diode, diode के ऊपर सवाल, आगसी मैं पूछने के चार्ज़े से, बच्चो, किसके ऊपर, किसके ऊपर बच्चो, diode, फिर ओगा diode, जिन डाएड हो, या photo diode हो सकता है, LED भी एक diode ही बच्चो, दो material को, P-type, N-type, intrinsic semiconductor, extrancy semiconductor, insulator semiconductor, यह सबी चीज़े आप लोगों को अच्छ के चलो, question, 3 questions, कौन सा questions पहला, formula के ऊपर, पक्का करना है बच्चो, logic gate के ऊपर, पक्का questions आएगा, अची practice करो, नहीं आ रहा है, तो crash course का, अपना जो भी playlist में जाना, crash course में देख लेना, semiconductor, number 2, number 3, gate के ऊपर, sorry, diode के ऊपर, maximum सवाल, उसमें फिर halfway follower rectifier भी आता है, क्योंकि उसमे डायड ही इस्तेमाल करते हैं, जिनन डायड, फिर उसमें voltage regulator, डायड कोई भी, डायड का जहां-जहां use है, वो कोई भी उसके ऊपर best questions आएगा, तो 3 questions की तैयरी करो, बहुत ही अच्छा chapter बच्चो, बहुत simple है, theoretically जादा है, theoretically दो सवाल आने वाले मैंने जैसे बताया आपको, एक logic gate नहीं theoretically नहीं बोल सकते हैं, समझा है, लेकिन बच्चो तैयारी करो, ये chapter की मतलब, जो concept है, मैंने already upload कर चुका हूँ, crash course मैं, तैयारी करो, कुछ help लगती ही, तो मुझे comments करो, मैं आपको help करते हूँगा, तो thanks for watching this video and best luck for your world study.